Hello guys, welcome to Mystic Tarot World. कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग ठीक हो, अपना ख्याल रख रहे हो। सो, आज हम एक candle wax reading कर रहे हैं और इस रीडिंग में हम ये देखने की कोशिश करेंगे कि कल, यानी कि जो कल जो बीत गया हुआ कल है, कल का दिन, येस्टरडे, आपकी पर्सन की फीलिंग्स क्या थी, उनके इमोशंस क्या थे, वो क्या सोच रहे थे, क्या चल रहा था उनके दिलो दिमाग में, ये हम इस रीडिंग में देखने वाले हैं। ध्यान रखिएगा ये जनरल, टाइमलेस और कलेक्टिव रीडिंग है, हर एक से मैच नहीं कर सकती है। So let's light the candle. Okay, तो मैंने यहाँ पे कर लिया है कैंडल को लाइट। अब देखते हैं कि आपके पर्सन की कल क्या फीलिंग्स थी, वो क्या सोच रहे थे, क्या चल रहा था उनके दिल में, दिमाग में। मुझे लगता है कि आपके पार्टनर कल इस बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे थे। मुझे लगता है आपके पार्टनर ना कमिटमेंट देने से बहुत ज़्यादा डरते हैं। कहीं ना कहीं उनके अंदर फोबिया है, डर है, सॉलिड कुछ ऑफर करने से डरते हैं। मे बी ये फ्यूचर को लेकर डरते हैं कि पता नहीं जैसा वो प्रॉमिस कर रहे हैं क्या वैसा फ्यूचर में कर पाएंगे। <clears throat> तो ये डर था उनके अंदर कल, और उनके अंदर ना बहुत, you know, उनका जो एक, एक डिसीजन नहीं हो पा रहा था, बहुत कंफ्यूज्ड थे, ऑल ओवर द प्लेस थे, उनका एक कोई क्लियर डिसीजन नहीं हो पा रहा था। <clears throat> A lot of confusion, okay. मुझे लगता है आपके जो पार्टनर है, <clears throat> इससे पहले अगर आपके पार्टनर हमेशा कंफ्यूज्ड रहते थे, you know, या अनफेयर, उनके जो डिसीजंस होते थे या जो भी वो कहते थे करते थे बहुत अनफेयर था। बट अब कल एटलीस्ट मुझे उनके थॉट्स में, हाँ मैं ये नहीं बोलूँगी कि बहुत क्लियर थे उनके थॉट्स, लेकिन जितना भी सोच रहे थे ना, उनके जो भी डिसीजंस थोड़े बहुत बन पा रहे थे वो काफ़ी ज़्यादा फेयर डिसीजंस थे। ओके, तो इस पर्सन को समझ आ गया था कि वो आपके साथ हमेशा से ही अनफेयर रहे हैं, उन्होंने हमेशा से ही गलत किया आपके साथ।
किसी किसी के लिए मे बी आपने ब्लॉक कर रखा है इस पार्ट पर्सन को, तो वो रास्ता ढूंढ रहे थे किस तरह से रीच आउट करे या कैसे बात करे। मुझे लगता है कि मेजॉरिटी आप लोगों के लिए आपके जो पार्टनर है you know बड़ी ही आ, हिम्मत के साथ कह लो या बड़ा गुरूर में आकर you know इस पर्सन ने आपको बोला कि you know मुझसे मुझसे बात नहीं करनी है या मुझे मैसेज मत करो, कॉल मत करो, ये मत करो, वो मत करो। तो कल क्या हुआ, इस पर्सन को उसके बारे में बहुत बुरा लगा। इस पर्सन को लगा यार मैंने क्यों उसको ऐसा बोल दिया, मैंने क्यों उसको ब्लॉक कर दिया या मैंने उसको क्यों मजबूर कर दिया अपने से दूर जाने पे। तो अप, आपको फेस करने से डर रहे थे आपके पार्टनर। यस, मुझे डर काफ़ी ज़्यादा दिख रहा है यहाँ पे। भले वो ऊपर से वो चीज़ दिखाते हो ना दिखाते हो, ये बहुत ज़्यादा डर गए थे कि कैसे आपको फेस करें। ओके, और अगर आपने इनको ब्लॉक कर दिया है तो उनको बहुत ज़्यादा डर लग रहा था कि पता नहीं अब आप शायद उनसे डील भी नहीं करना चाहते, शायद आप उनसे बात भी नहीं करना चाहते। ओके, <clears throat> ये पर्सन आपको अपना मानते हैं, चाहे कैसी भी सिचुएशन हो आप दोनों के बीच में, they think कि आप उनके हो, आप उनको बिलोंग करते हो। <clears throat> ये अपने आप को काफ़ी रोक रहे थे, ओके, रीच आउट करने से। ज़्यादा कन्फ्यूजन तो उनका इसी बारे में था कि मैं बात करूँ या ना करूँ, अगर मैंने रीच आउट किया तो उसका रिएक्शन कैसे होगा, वो कैसे रिएक्ट करेगी, तो यही उनके मन में चल रहा था। बहुत स्ट्रेस्ड थे। देखिए एक चीज़ बताऊँ मैं आपको, इस पर्सन को आपकी और आपको इस पर्सन की आदत लग चुकी है। ना आप उनके बगैर खुश रह पाते हो, ना वो आपके बगैर खुश रह पाते। कोडिपेंडेंसी है आप दोनों के बीच में। और वही चीज़ उन्हें बहुत स्ट्रेस्ड कर रही थी कि वो क्यों आपके बिना खुश नहीं रह पाते। उनकी लाइफ की खुशियाँ जैसे गायब सी हो जाती है अगर आप उनके ज़िंदगी में ना रहे तो। <clears throat> और मुझे लगता है आप लोगों के बीच में ना कुछ ऐसे लोग हैं जो लिटरली ख़राब कर रहे हैं आपके रिश्ते को, नहीं चाहते कि आप दोनों एक हो, नहीं चाहते कि आपका रिश्ता सुधरे, आगे बढ़े। ओके, तो उनके अराउंड स्पेशली आपके पर्सन के ज़िंदगी में ऐसे काफ़ी लोग हैं, उनके दोस्त हो सकते हैं, उनके सिबलिंग्स हो सकते हैं, कज़न्स हो सकते हैं, या इवन फैमिली में से कोई हो सकता है जो नहीं चाहता कि आप दोनों एक हो। ठीक है, सो डेफिनेटली काफ़ी लोग, मुझे लगता है इनको कल भी कोई इन्फ्लुएंस कर रहा था आपके बारे में, कोई तो था जो बहुत नेगेटिव बोल रहा था आपके बारे में या आप दोनों के रिश्ते के लिए उन्हें नेगेटिव इन्फ्लुएंस कर रहा था। ओके, मुझे लगता है यहाँ पे कुछ लोगों के लिए आप राधा कृष्ण के भक्ति करते हो या आपके पार्टनर में भी राधा कृष्ण की भक्ति करते हैं, स्पेशली कृष्ण भक्ति करते हैं बहुत ज़्यादा। या तो आप हो या तो आपके पार्टनर हैं। और हाँ देखिए, अगर आपकी लव लाइफ में आप स्टेबिलिटी चाहते हो तो भी मैं आपको बोलूँगी कि आपको राधा कृष्ण की भक्ति करनी चाहिए, उनकी पूजा करनी चाहिए, उनकी मूर्ति स्थापित करिए आप अपने पूजा घर में या अपने रूम में जहाँ पे आप रहते हो, ओके। उससे क्या होगा कि आपके लव लाइफ में जो विचलित है चीज़ें वो ठीक होंगी और काफ़ी पॉजिटिविटी आएगी आपके रिलेशनशिप में, ओके। सो या you can do this, क्योंकि मुझे यहाँ पे वो चीज़ चैनल हो रही है। <clears throat> ओके, आप दोनों में अगर ट्रस्ट इश्यूज चल रहे हैं ना, तो मैं आपको बोलूँगी कि थोड़ा सा उसको पेशेंटली हैंडल करिए, क्योंकि क्या हो जाता है कि इंसान के मन में जब शक भर जाता है, जब उसको ट्रस्ट नहीं हो पाता ना, तो उसके अंदर जो पेशेंस है वो कहीं ना कहीं ख़त्म हो जाता है, कम हो जाता है। तो मैं आपको यही बोलूँगी, पेशेंटली हैंडल करिए ट्रस्ट इश्यूज़ को, ओके। <clears throat> अगर आपके मन में फॉर एग्जांपल कोई भी डाउट है इस पर्सन को लेकर, तो तुरंत आपको ऐसे कुछ बोलना नहीं है या ऐसा कुछ करना नहीं है जिससे कि आप अपने अच्छे हंसते खेलते रिलेशनशिप को ख़राब कर दो। Give it some time, be very patient, ठीक है। हर चीज़ का सही समय सही तरीका होता है बोलने का, करने का, ओके। <clears throat> मुझे आपके पार्टनर स्ट्रॉन्ग मैस्कुलिन एनर्जी में दिख रहे हैं। कल डेफिनेटली वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग मैस्कुलिन एनर्जी में थे। देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा है कि आप वैक्स के नीचे ब्लैक ब्लैक दिख रहा है कहीं कहीं पे। डेफिनेटली आपके रिश्ते को नज़र लगी हुई है, काफ़ी लोग नहीं जलते हैं आपसे, नहीं चाहते आपका रिश्ता आगे बढ़े। अब ये आपके दोस्त है या उनके कोई रिश्तेदार है, दोस्त है, वो मुझे नहीं पता, लेकिन हाँ <clears throat> डेफिनेटली ब्लैक टॉर्मलाइन आप पहना करें। आपको भी काफ़ी नज़र लगती है, जो ये रीडिंग देख रहे हैं आपको भी काफ़ी नज़र लगती है, जिससे कि फिर आपकी लव लाइफ स्पेशली बहुत अफेक्ट हो जाती है, ओके। आपके पर्सन कल रा-, कल डेफिनेटली सोच रहे थे कि कैसे इस रिश्ते को बैलेंस किया जाए। वो आपको डोमिनेट करना चाहते हैं, बुरी तरीके से नहीं, आप पे हक जताना चाहते हैं, अच्छे तरीके से बोल रही हूँ, not in a negative way, लेकिन they want to dominate this connection. ये पर्सन, अ, आपको इस सिचुएशन को, इस रिश्ते को कंट्रोल करना चाहते हैं, अपने हाथ में लेना चाहते हैं, ओके। <clears throat> देखिए, बहुत हर्ट हो गए, हो रहे थे आपके पार्टनर कल। उनका लिटरली दिल टूट रहा था कि वो इस वक्त आपके पास नहीं है या आप दोनों के बीच का रिश्ता इस वक्त ऐसे मुकाम पे है, बहुत ख़राब सिचुएशन है। So it was heart breaking for them. Okay, मुझे ये भी लगता है कि जब भी आपके पर्सन लाइफ पार्टनर के बारे में सोचते हैं या परफेक्ट पार्टनर के बारे में सोचते हैं तो सबसे पहले आपका ही ख्याल आता है। सबसे पहले नहीं, सिर्फ आपका ही ख्याल आता है। ओके, आपको ये पर्सन लिटरली इनकी नज़र से अगर देखा जाए तो आप परफेक्ट हो। You know you are perfect. अगर इनकी नज़र से देखा जाए तो आपसे बेहतर इन्हें कोई नहीं मिल सकता। इनको अगर लाइफ पार्टनर भी चाहिए तो आप ही चाहिए हो। ये पर्सन आपसे झगड़े फसाद अगर जो कुछ हुए हैं उसको सुलझाने के बारे में सोच रहे थे, कैसे सुलझाया जाए, कैसे जो भी आप दोनों में गिले शिकवे हैं उसे कैसे दूर किया जाए। बहुत ज़्यादा वेट कर रहे थे, you know, चाह रहे थे कि कैसे ना कैसे कुछ कनेक्ट हो जाए, आप दोनों की बात हो जाए। ओके, बट मैंने बोला नहीं, अपने आप को रोक रहे थे। इनकी इच्छा हो रही थी कि फ़ोन उठा के आपको कॉल कर लिया जाए या मैसेज कर लिया जाए, बट उन्होंने बहुत ज़्यादा रोका है अपने आप को। देखिए, ये पर्सन आपके साथ स्पेशली अगर सेपरेशन में है तो रिकनसाइल तो करेंगे, लेकिन ये इमोशनल होके रिकनसाइल नहीं करना चाहते, ये प्रैक्टिकल माइंडसेट रखना चाहते हैं। They want to be practical. वो नहीं चाहते कि वो, you know, भावनाओं में बहकर <clears throat> रिकनसाइल करें। वो नहीं चाहते हैं, पूरा सोच विचार करके practically they want to take steps towards you. Okay, आपके पर्सन का सबसे मेन प्रॉब्लम है कंफ्यूज्ड रहना, और कंफ्यूजन के चलते ही ये पर्सन कई बार रिश्ते को ख़राब कर देते हैं। ओके, तो मुझे लगता है they should work on it. उनको डेफिनेटली इस चीज़ पे काम करना चाहिए, उनके कन्फ्यूजन पे, क्योंकि इतना पैशन है, इतने क्रेज़ी है आपके लिए, इतना प्यार करते हैं, बट रोकते हैं लिटरली अपने आप को, और उसका कोई स्पेसिफिक रीज़न भी नहीं होता है, सिर्फ अपने ईगो को बरकरार रखने के लिए, अपने दिमाग की सुनते हुए। ठीक है, ओके, कुछ लोगों के लिए ये स्पेसिफिक मैसेज हो सकता है। आप स्पेशली uh, अगर जो लोग किसी वाटर साइन से डील कर रहे हो, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसीज, ओके, इस वक्त मैं नहीं बोलूँगी आपको कि आप उन पे इतना ज़्यादा अंधा विश्वास रखो, ठीक है, क्योंकि ये पर्सन कुछ छुपा रहे हैं या कुछ पूरी सच्चाई नहीं बता रहे हैं आपको, ठीक है। सो हाँ, स्पेशली कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसीज किसी एक साइन से अगर आप डील कर रहे हो तो ये पर्सन कुछ तो आधी अधूरी सच्चाई बता रहे हैं या सच ही नहीं बोल रहे हैं आपसे, ठीक है।
They are they manifesting you. आपके पार्टनर लिटरली आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं क्योंकि दे फील कि उनकी लाइफ आपके बिना कंप्लीट नहीं हो सकती। जब तक आप नहीं रहोगे कुछ तो अधूरा सा लगेगा, कुछ तो इनकम्प्लीट सा इन्हें फील होगा। सो या आपके बिना उनकी लाइफ इनकम्प्लीट है। फिजिकल अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा फील कर रहे थे, नई शुरुआत के बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे थे, हद से ज़्यादा। They want new beginning with you. उन्हें चाहिए आपके साथ एक नई शुरुआत। ओके, वाह, बहुत अच्छे एनर्जी निकल के आई है। मुझे लगता है कि आपके पार्टनर ना जितना फील करते हैं उतना कभी नहीं शो करते, हमेशा कुछ ना कुछ बचा के रखते हैं चीज़ें। बहुत सीक्रेटिव है, बहुत ज़्यादा प्लानिंग प्लॉटिंग वाले पर्सन है, तो इसको रख देते हैं साइड में। सो प्लानिंग प्लॉटिंग करना, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकली सोचना, बहुत ज़्यादा ऐसे ही है। तो थोड़ा सा मुझे लगता है कि कल ये पर्सन अपने आप को बहुत सम, अ, काबू में रख रहे थे, कंट्रोल कर रहे थे। Okay, so yeah that was it. I hope इस रीडिंग से आपको काफ़ी क्लैरिटी मिली होगी। क्लैरिटी मिली है तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करिएगा वीडियो को। एंड मिलते हैं अगली वीडियो में।